हमने पिछली वीडियो में टिप नंबर फाइव तक देख ली थी, जहाँ पे हमने अपना डेटा सेट कैसे यूज़ करना है उसको देखा था। अब हम चलते हैं टिप नंबर सिक्स पे। सिक्स जिसका नाम है reverse row order. Row order क्या होता है, मतलब रोज़ क्या होती हैं और उनके ऑर्डर्स को कैसे रिवर्स करना है। इसके लिए सबसे पहले मैं इंपोर्ट करूंगा डेटा सेट एक नया वाला। उसके लिए मैं import seaborn as S N S करने वाला हूँ and then import pandas as P D करूँगा, ठीक है, pandas एज पी डी करने वाला हूँ। इसके बाद मैं लोड करूँगा डेटा सेट, जिसको मैं डी एफ का नाम दूंगा। तो इसको मैं करूँगा S N S dot load data set. इसके अंदर टिप्स की बजाय मैं टाइटैनिक का डेटा सेट रखूँगा, ठीक है, जो हमारा फूल का डेटा सेट है जो हमने पिछली वीडियोस में देखा है। तो इसको चेक करते हैं, मैं इसको रन करता हूँ तो आप ये देखें, ये यहाँ से सर्वाइव्ड, पी क्लास, सेक्स, एज, ठीक है, और ये सारी चीज़ें आपके सामने आ रही हैं। अब आप देखिएगा इसी चीज़ को हम रिवर्स ऑर्डर में लेके जाते हैं। वो कैसे करना है, सिंपल सा फार्मूला है डी एफ डॉट लॉक, ठीक है, इसके बाद हमने इस तरीके से डबल डॉट लगा देना है और इसका ऑर्डर माइनस वन कर देना है, ठीक है। अब इसको चेक करते हैं कि हमने किस तरीके से इसको देखना है। फॉर एग्जांपल ये मैंने डबल लॉक लगा के इसको माइनस वन कर दिया, but still we can do what, head को यहीं पे यूज़ कर लेते हैं। तो आप देखें कि यहाँ पे क्या हुआ है, जो ऑर्डर है वो चेंज हो गया। फॉर एग्जांपल ये ज़ीरो इंडेक्स से लेके एटी एट नाइन्टी तक था, अब एट नाइन्टी ऊपर आ गया और ज़ीरो नीचे चला गया, तो सारी की सारी रोज़ का जो है वो रिवर्स ऑर्डर हो गया है, ठीक है। इसको देखने के लिए आप क्या कर सकते हैं, डिफरेंट किस्म के रूल्स अप्लाई कर सकते हैं। लाइक माइनस सिक्स अगर यहाँ पे मैं लिखूँगा तो आप देखें कि आपके पास यहाँ पे नीचे वाली जो रोज़ हैं वो भी आ गई हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप डिफरेंट किस्म का जो रोज़ हैं उनको चेंज कर सकते हैं, रो के जो सीक्वेंस है उसे चेंज कर सकते हैं। और अगर आपने इसको दोबारा से फॉर एग्जांपल मैं इसको लिखता हूँ डी एफ डॉट लॉक, इसके अंदर डबल कॉलन लगा के माइनस वन किया है, फिर इसको मैं रीसेट इंडेक्स भी कर सकता हूँ, ठीक है, drop is equal to true कर देना है और इसको इसका हेड करके भी देख लेना है। अब इसमें क्या होगा, यहाँ पे हमने एक मिसिंग की है, यहाँ पे हमने ये ब्रैकेट बंद करनी थी। इससे क्या होगा ज़रा गौर कीजिएगा, तो आप देखें कि यहाँ पे क्या हुआ है, हमारा जो इंडेक्स है वो रीसेट हो चुका है, ठीक हो गया। अब इसमें क्या किया है हमने, पहले यहाँ से इसको चेंज किया इसमें, फिर इसके बाद वापस इसमें ले आए, ठीक है। तो इस तरीके से आप रीसेट भी कर सकते हैं अपने जितने भी इंडेक्स हैं। इंडेक्स क्या होता है, ये जितने भी इंडेक्सेस हैं जिन्हें हम इंस्टेंसेस भी बोलते हैं, उनको अपने तरीके से रीसेट कर देंगे। फॉर एग्जांपल हुआ क्या है, अब हमने यहाँ से आप देखिए हमने ये वाला डेटा सेट लिया, इसमें जो पहला, पहली रो थी वो ये वाली थी, ठीक है। आप ये एज को याद रखिए। मैंने क्या किया, उस सारे के सारे को रिवर्स ऑर्डर में कर दिया। 890 को मैंने पहली रो कर दिया और बाकी डिसेंडिंग ऑर्डर में नीचे जाती रही। अब पहली वाले की एज 32 होगी, लेकिन मैं चाहता हूँ कि 890 से 889 और ये सारी चीज़ें पीछे को रिवर्स ऑर्डर में जो जा रही हैं ये यहाँ से ज़ीरो से स्टार्ट हो। तो मैंने इसको रीसेट कर दिया सारे के सारे इंडेक्स को, ठीक है। यहाँ पे आप देखें तो क्या हुआ, जो 890 था उसका नाम ज़ीरो हो गया। देखें 32 एज है इसकी भी, इसकी भी 32 है, और यहाँ पे जो हमने की थी ये लास्ट वाले की थी। तो हमने क्या किया, सबसे पहले रिवर्स ऑर्डर करने के बाद उसको रीसेट इंडेक्स कर दिया, ठीक हो गया जी। अब हम, ये तो हो गया रो की रिवर्स करना, क्या हम कॉलम को कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं जी। तो हम क्या करेंगे, सेवन डैश, ये पिछला सिक्स था हमारा, reverse row order, reverse column order. Column order को कैसे रिवर्स करना है, सिंपल इज दैट, हमने डी एफ को ही यूज़ करना है। डी एफ डॉट हमने लॉग का फंक्शन लगाया, इसके अंदर कॉलम लगाया, कोमा, डबल कॉलन और माइनस वन। ये पहली रोज़ है और दूसरी जो है हमारे पास कॉलम है। कॉलम के हमने रीऑर्डर कर दिया उसे डिफरेंट हेडिंग में। तो इसको रन करके देखते हैं, तो ये आप देखें कि सारे के सारे कॉलम जो हैं वो डिफरेंट ऑर्डर में आ गए। पहले क्या था, सर्वाइव्ड पहले था, अब सर्वाइव्ड जो है वो एंड पे चला गया। सिंपल इज दैट, ठीक है। तो इस तरीके से आप रिवर्स भी कर सकते हैं इसे। और अगर आपने डेटा टाइप की बेस पे किसी कॉलम को सिलेक्ट करना है तो आप वो भी कर सकते हैं, ठीक है। वो है जी हमारी tick trick number eight dash select a column by data type. Data type की बेस पे अगर किसी कॉलम को सिलेक्ट करना है तो उसको कैसे करना है, ठीक है जी। यहाँ पे इसको मैंने रन किया और इसके अंदर हम लेके आते हैं D F dot D type से आप लिखेंगे तो आपके पास उसकी सारे के सारे की डेटा टाइप आ जाएगी। मतलब सर्वाइव्ड से लेके एंड तक जितने भी हमारे पास डेटा हैं वो उसकी टाइप क्या है। सर्वाइव्ड की इंटीजर 64 है, पी क्लास की इंटीजर है, फिर ऑब्जेक्ट है, फ्लोट नंबर है, इंटीजर है, फ्लोट नंबर है, ऑब्जेक्ट है, कैटेगरी है, ऑब्जेक्ट है, बुलियन है, कैटेगरी है, ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट एंड बुलियन। तो आप इस तरीके से भी सिलेक्ट कर सकते हैं। अब हमने क्या करना है, अब हमने देखना है यहाँ पे सिर्फ वो सिलेक्ट करने हैं, only select those having न्यूमेरिक टाइप, ठीक है। वो कैसे करनी है, डी एफ, ये सिंपल सा देखें, मुझे github को पायलट ने खुद ही दे दिया, D F dot select data type, कि वो वाले सेलेक्ट करो जो इंक्लूड करते हैं नंबर इन साइड, ठीक है। अब आप देखें कि यहाँ पे जिनके नंबर थे वही हमारे पास आए हैं। आप डाटा अपना दोबारा देख लें, integer integer float integer survived P class age, ठीक है, और ये एक कॉलम है पी पार्च है फेयर है, ठीक है। तो जो जितने भी नंबर थे हमारे पास वो सारे नीचे आ गए, ठीक हो गया। तो इस तरीके से आप डेटा को सिलेक्ट कर सकते हैं। अब डे-, इसमें फ्लोट और दूसरा कॉलम अगर सिलेक्ट करना है वो भी आप कर सकते हैं। वो कैसे करना है जी, सिंपली मैं यहाँ पे इसी सेम कोड को टाइप करता हूँ, ठीक है। अब इसके अंदर मैं ऑब्जेक्ट लिख देता हूँ, ठीक हो गया। अब देखते हैं, तो ये आप देखें जी हमारे पास क्या हुआ, यहाँ पे डिफरेंट किस्म के अदर कॉलम्स हमारे पास आ गए हैं जिसमें ऑब्जेक्ट था। ऑब्जेक्ट क्या है, बुलियन है या दूसरी तीसरी चीज़ें हैं। यहाँ पे सॉरी हैविंग ऑब्जेक्ट टाइप, ठीक हो गया। यहाँ पे हमारे पास क्या क्या आ गया, फ्लोट एंड इंटीजर, दूसरे ऑब्जेक्ट जो हैं वो हमारे पास इस जगह पे आ गए, ठीक हो गया। तो आप मल्टीपल डेटा टाइप भी ले सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ से इसको पेस्ट करता हूँ, again have multiple data type. Multiple data type क्या करना है, सिंपली ऑब्जेक्ट के बाद इसके अंदर लिख देना नंबर, तो आप देखिएगा कि नंबर और ऑब्जेक्ट दोनों आपके पास आ गए, ठीक हो गया। अगर आपने कैटेगरी वाले लिखने हैं तो यहाँ पे कैटेगरी लिख देनी है, तो ये कैटेगरी वाले आ गए, ठीक है। तो इस तरीके से येस नो और डिफरेंट किस्म के मल्टीपल भी आप लिख सकते हैं। यहाँ पे नंबर भी साथ लेना है तो आप कर सकते हैं। जब हमारे पास डेटा के कॉलम्स ज़्यादा होंगे तब ये हमारी टेक्निक्स जो हैं बड़े फ़ायदेमंद होंगी। तो जब बड़े डेटा सेट के साथ आपने काम करना है तो कीप इन माइंड कि आप इस तरह की टिप्स एंड ट्रिक्स को यूटिलाइज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब इंक्लूड तो हमने कर लिया, अब पूरे डेटा सेट में D F dot select data type include की बजाय अगर मैं यहाँ पे एक्सक्लूड लिखूँ तो, तो क्या होना है, आप देखिएगा कि सिर्फ नंबर वाले मैं एक्सक्लूड करना चाहता हूँ, बाकी आ जाएं। तो ये देखें इसमें सभी में से नंबर निकल गया। तो इसी तरीके से आप अगर ऑब्जेक्ट निकाल देंगे तो आपके पास सिर्फ ऑब्जेक्ट निकल जाएगा, बाकी कैटेगरी और आपके पास न्यूमेरिक प्लस फ्लोट नंबर बच जाएगा। मतलब ये कि ये जो हमने डेटा टाइप देखी थी इसके अंदर से हम एक कैटेगरी को एक्सक्लूड करके बाकी रख सकते हैं, ठीक हो गया जी। इंक्लूड एंड एक्सक्लूड दोनों फंक्शन हमने देख लिए। अब जो टाइप कास्टिंग है जो मैंने आपको पहले भी बताया था उसको थोड़ा सा दोबारा से देखते हैं कि टिप नंबर नाइन हमारे पास क्या है।
that is actually nine dash convert string to numbers. ये हॉट इनकोडिंग में भी ये चीज़ यूज़ होती है कि आपने स्ट्रिंग्स को नंबर्स के अंदर कैसे कन्वर्ट करना है। Let's see. तो सिंपली होता ये है कि आप कोई भी एक डेटा फॉर्म बनाते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे एक डेटा फ्रेम बनाता हूँ, D F is equal to इसको कर देता हूँ P D dot data frame करने के बाद इसके अंदर ये मेरे पास, इसको मैं कह देता हूँ जी, इसको मैं कह देता हूँ कॉलम अंडरस्कोर ए, इसे कह देता हूँ कॉलम अंडरस्कोर बी, ठीक है। ये हमारे पास दो डेटा टाइप बन गई है, ठीक है। ये आइडेंटेशन का ख्याल हमने रखना है। तो हमारे पास दो कॉलम बन गए हैं, ठीक है, zero, uh, column A and column B. अब हमने क्या करना है, इनकी डेटा टाइप्स देखनी है, ठीक है। डेटा टाइप्स कैसे देखनी है, वही सिंपल चीज़ है, D F dot D types. Data types देखने के लिए तो हमारे पास इंटीजर हैं दोनों, ठीक है। तो अगर आप इन इंटीजर्स को स्ट्रिंग्स के अंदर लिखेंगे तो आपके पास ये सारे स्ट्रिंग में आ जाएंगे। फॉर एग्जांपल मैं अगर इनको स्ट्रिंग में कन्वर्ट करता हूँ तो आप देखिएगा कि ये यहाँ से स्ट्रिंग में आ जाएंगे बजाय इसके कि ये न्यूमेरिक हों। तो अक्सर डेटा सेट आपके पास ऐसे भी आएंगे जो आपको स्ट्रिंग के अंदर मिलेंगे, फॉर एग्जांपल लाइक this. तो जो भी इन्वर्टेड कॉमास के अंदर चीज़ आती है उसे हम स्ट्रिंग बोलते हैं। तो इसके लिए ये न्यूमेरिक नहीं होना होता, ये असल में अगर आप दोबारा से इसको रन करें तो डेटा टाइप ऑब्जेक्ट हो गया। अब इस डेटा टाइप को कन्वर्ट कैसे करना है, ठीक है, उसको कन्वर्ट करने के लिए हमारे पास कुछ चीज़ें होनी चाहिए। फॉर एग्जांपल ये हमारे पास एक इंटीजर है, ठीक है, तो हमने क्या करना है, D F dot as type, ठीक है, कौन सी टाइप, इसको हमने कर देना है ब्रैकेट ओपन, यहाँ पे एक हम डिक्शनरी लगाएंगे जिसके अंदर लिखेंगे कॉल कॉलम अंडरस्कोर ए, इसको इंटीजर में कर दो, बी को भी इंटीजर 64 में कर दो क्योंकि हमारे पास फ्लोट नहीं है, ये दोनों को इसके अंदर कन्वर्ट कर दो। Let's see, तो ये देखें कि ये दोनों जो हैं ऊपर वाले ये इसके अंदर कन्वर्ट हो गए हैं। किसके अंदर जी, ये पहले डेटा टाइप हमारे पास ऑब्जेक्ट आ रही थी, अब हमने उसे इंटीजर में कन्वर्ट कर दिया। तो वेरी सिंपल रूल है। तो अक्सर होता क्या है कि आपके पास ये जो पूरी की पूरी लाइन है ना, इसके अंदर कोई ऐसा, अ, अ, मसला हो जाता है कि आपको ये ऑब्जेक्ट की तरह शो कर रहा होता है, तो आप इस ऑब्जेक्ट को बेसिकली इंटीजर में कन्वर्ट कर सकते हैं यूजिंग this फार्मूला, ठीक है जी, सिंपल is that. तो आप इसको एक और तरीके से भी कर सकते हैं, वो क्या है तो उसको भी देखते हैं। फॉर एग्जांपल आप एक फार्मूला यूज़ कर सकते हैं जिसको बोलते हैं टू न्यूमेरिक। फॉर एग्जांपल मैं इसे बोलता हूँ P D dot to underscore numeric. Numeric के अंदर हमने कन्वर्ट करना है किस चीज़ को, डी एफ कॉलम ए को, ठीक है, एरर्स को कोअर्स कर देना है। अब एग्जाम्पल के अंदर एरर को कोअर्स करने का क्या मतलब है, आपने ये असाइनमेंट मुझे बतानी है कि इसमें इसका क्या मतलब है। तो सिंपली क्या है, P D dot to numeric किस चीज़ को करना है हमने, डेटा फ्रेम के अंदर जो कॉलम ए है इसको न्यूमेरिक के अंदर कन्वर्ट कर दो, ये मैंने कहा है। तो ये हम इस पे यहाँ पे पहले इसको फ्लोट के अंदर कर लेते हैं ताकि हमें पता हो कि हमने न्यूमेरिक के अंदर जब किया तो ये कन्वर्ट हो गया कि नहीं। तो ये देखें ये न्यूमेरिक के अंदर डेटा टाइप कन्वर्ट हो चुकी है। अब यहाँ पे अगर D F S D type कर लें तो ये देखें कि अभी ये ऑब्जेक्ट के अंदर था, यहाँ पे हमने इसको फ्लोट एंड न्यूमेरिक के अंदर किया। इसको अगर करना है तो D F is equal to करके कर लें तो भी हो जाएगा। डी टाइप्स, ये मसला कर रहा है क्योंकि हम टाइप्स करना था, नहीं, ओके, तो हम इसको ये नहीं दे सकते यहाँ पे, ठीक है जी। तो हमने पहले इसको फ्लोट में किया, वो प्रॉब्लम ये हो गया, डेटा टाइप सिक्स की ऑब्जेक्ट्स हो गई, फिर उसको एज टाइप करके हमने फ्लोट एंड इंटीजर में कर लिया। फिर कॉलम ए को हम किसके अंदर कर रहे हैं, ये क्यों ऐसे आ रहा है, let me सी, आई सी, ठीक हो गया। हम्म, तो जब हम इस चीज़ को कन्वर्ट करते हैं तो आपके पास ये सारा के सारा डेटा जो है वो, जो है वो इन, न्यूमेरिक के अंदर आ जाता है। फॉर एग्जांपल अगर ये फ्लोट नंबर होता, कोई एक फ्लोट नंबर होता लाइक 1.2 होता, मैं इसको लिखता हूँ 1.2 आ गया, तो इसकी डेटा टाइप देखते हैं तो ये ऑब्जेक्ट है। हम इसको पहले को फ्लोट में कर देते हैं, दूसरे को इंटीजर में करते हैं। अब पहले को भी हम जो है वो न्यूमेरिक के अंदर करेंगे तो आप देखेंगे कि ये देखें अब हमारे पास इस तरीके से सारा डेटा आ चुका है। अब होता क्या है कि डेटा टाइप जो कॉलम ए का है वो फ्लोट है, ठीक है, तो इसको हमने कन्वर्ट किसके अंदर करना है, न्यूमेरिक के अंदर करना है। तो उसके लिए ये फार्मूला यहाँ पे यूज़ होगा सिंपली। अब यहाँ पे P D dot to numeric, इसके अंदर बी को देखते हैं तो क्या करता है ये, बी हमारे पास इस तरीके से आ जाता है। तो बेसिकली आप इसको न्यूमेरिक के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं बहुत ईजीली, अगर आपके पास डिफरेंट किस्म की दूसरी ऑब्जेक्ट्स या सीरीज़ मौजूद हों। इसको टाइप कास्टिंग बोलते हैं। ये बड़ी डिटेल में मैंने आपको पहले भी पढ़ाई हुई है। सिंपल तरीका मैं जो यूज़ करता हूँ वो बेसिकली ये वाला करता हूँ कि आप एक को लें, एक कॉलम को, और उसकी टाइप आगे मेंशन कर दें, दूसरा लें और उसकी टाइप मेंशन कर दें, डिपेंड्स ऑन you. अगर पूरे का पूरा डेटा सेट भी करना है तो वो भी आप कर सकते हैं, ठीक है जी। तो मैं उसी का टाइप को जो है वो यहाँ पे मेंशन करता हूँ। चलते हैं जी हमारी दसवीं टिप पे, वो क्या है उसको देखते हैं जनाब। वो है रिड्यूस डेटा फ्रेम साइज, ठीक है। किस, किस तरीके से हमने reduce, reduce data frame size. अब आपके पास अक्सर डेटा सेट इतना बड़ा होता है कि थाउजेंड्स में उसकी रोज़ होती हैं, ठीक है, और आप उसको स्टार्ट स्टार्ट में इस तरीके से नहीं देख सकते जिस, जिस तरीके से आप छोटे डेटा सेट को यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आपको उसको लोड करने के अंदर अंदर ही काफ़ी काफ़ी जो है वो मसला जो है वो पेश आना शुरू हो जाता है, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, हमारे पास कुछ डिफरेंट किस्म की चीज़ें हैं जिनको हम यूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल अगर डेटा सेट बहुत बड़ा है और उसको मेमोरी के अंदर लेके आना है तो हम क्या करेंगे, फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं S N S dot load data set और इसके अंदर टिप्स की बजाय टाइटैनिक लिखता हूँ। तो इसका देखते हैं जी, हम इसको डी एफ कह देते हैं। अब डी एफ के अंदर डी एफ डॉट शेप, तो आप देखिएगा कि यहाँ पे 891 रोज़ हैं। से फॉर एग्जांपल अगर ये 89,000 रोज़ होती, होती तो हम क्या करते। एक तरीका ये है कि अपने कंप्यूटर की मेमोरी के मुताबिक उसको कह देना कि ये इतना होना चाहिए। For example D F dot info, info के बाद हम यहाँ पे इसके अंदर लिखते हैं memory usage, memory usage is equal to deep, ठीक है। अब ये एक चीज़ यहाँ पे लिखते हैं, लेट्स सी कि इसका क्या हमारे पास आता है। Memory usage is not defined, just a second, I see. हम इस डेटा सेट को यहाँ पे फॉर एग्जांपल हमारे पास डी एफ मौजूद है, इसको लिखते हैं तो ये हमारे पास पूरा डेटा सेट आ जाता है। अब अगर मैंने 891 में से कुछ सैंपल्स लेनी है तो मैं डी एफ डॉट सैंपल करूँगा। सैंपल करने के बाद इसके अंदर अपने फॉर एग्जांपल इसका मैं कहता हूँ कि पॉइंट वन फ्रैक्शन इसकी लेनी है, ठीक है, तो उसकी शेप बताए मुझे। तो ये देखें 89 आ गई, मतलब 891 डिवाइडेड बाय कितना हो गया 89, आपको भी पता है, चेक कर लीजिएगा। तो आपने इसको पॉइंट वन जो है वो ले ली। पॉइंट वन क्या होता है ये आपको भी पता होना चाहिए, इसको देख के आप देखें तो पॉइंट वन फ्रैक्शन उसकी हमने ले ली, ठीक है, और उसको शेप कर लिया। अगर मैं यहाँ पे पॉइंट फाइव करूँगा तो वो कितनी है वो देखें, वो है 50%। अगर मैं 0.1 करता हूँ तो वो है 10%, ठीक है। तो इस तरीके से आप सैंपल ले सकते हैं रैंडमाइज करके, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपने सैंपल को डिफरेंट तरीके से यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपने इसी डेटा को D F dot info and then इसके अंदर आप देखें तो ये हमारा डेटा सेट है बेसिकली, इस सारी की इन्फॉर्मेशन आ गई। और इसके लिए जो मेमोरी यूजेज है यहाँ पे आप देखें, जो मैं पिछला कमांड लिख रहा था 80.7 के बी आपको चाहिए मेमोरी, तो मेरे ख्याल से ठीक है, एक एम बी भी नहीं चाहिए, बहुत कम मेमोरी चाहिए। लेकिन अगर आपको यहाँ पे जी बीज़ में मेमोरीज चाहिए होगी then you can actually reduce the number of your data set, samples और ये सारी चीज़ें आप यूटिलाइज कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप कॉलम को भी रिड्यूस कर सकते हैं और अपने तरीके से अपना डेटा सेट जो है वो उसे यूटिलाइज कर सकते हैं। मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में। इन चीज़ों पे आप प्रैक्टिस करें और देखते रहें इस चैनल को। अब मेरा भी ख्याल रखिएगा, इस चैनल का भी ख्याल रखिएगा, क्योंकि आप अगर वीडियोस को देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर कर दिया करें वीडियो को, और नीचे कमेंट सेक्शन में जितनी असाइनमेंट्स पूछी होती वो भी बता दिया करें, ठीक है जी। अगली नेक्स्ट वीडियो में हम मिलते हैं जिसमें और मैं टिप्स लेके आने वाला हूँ। टेक केयर जी, अल्लाह हाफिज़।